Now students class ninth में workandenergy में अब हम लेंगे एग्जांपल नंबर 11.2, करेक्ट। अब देखो इस क्वेश्चन को देखने से पहले फटाफट आप एक टॉपिक को देख लीजिए बच्चों। टॉपिक है आपका work done against gravity. Okay, क्या टॉपिक है आपका? इस, इस एग्जांपल की हेल्प से एनसीईआरटी टॉपिक कवर करना चाहता है, work done against gravity, correct बच्चों। नाउ देखिए वर्क डन अगेंस्ट ग्रेविटी, अब ये क्या है बात समझो बच्चों। मान लो ये देखिए एक सरफेस है ये इस तरीके से, करेक्ट, और इस सरफेस पे ग्राउंड है, ग्राउंड है, और ग्राउंड के सरफेस पे ये एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक। अब देखो इस ऑब्जेक्ट को मैं एच हाइट तक लिफ्ट करता हूं, कितने हाइट तक? एच हाइट तक। ये इसको उठा के मैं अगेंस्ट द ग्रेविटी ये यहां ले जाता हूं। अब ध्यान से सुनिए, अगेंस्ट द ग्रेविटी का मतलब क्या है? ग्रेविटेशनल फोर्स इसको कहां खींच रहा है? नीचे, ठीक। ग्रेविटेशनल फोर्स इसको कहां खींच रहा है? नीचे। उसके ऑपोजिट मुझे फोर्स लगाना पड़ेगा, ग्रेविटी के अगेंस्ट मुझे फोर्स लगा के इसको इस तरीके से, अगर मैं फोर्स नहीं लगाऊंगा तो अपने आप तो ये ऊपर जाएगा नहीं। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं ऊपर की डायरेक्शन में ऐसे फोर्स लगा रहा हूं, और जिस डायरेक्शन में मैं फोर्स लगा रहा हूं ये ऐसे, उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है। यानी कि वर्क डन बाय मी कितना हो जाएगा, कितना वर्क किया मैंने, तो जवाब है जितना मैं फोर्स लगा रहा हूं इनटू में इसकी हाइट, क्योंकि इसकी हाइट ही क्या हो जाएगा इसका डिस्प्लेसमेंट, ठीक। ये बात समझ में आई। और इस टॉपिक को वर्क डन अगेंस्ट ग्रेविटी क्यों बोला जाता है, तो जवाब ये है कि क्योंकि आप अगेंस्ट द ग्रेविटी वर्क कर रहे हो, ग्रेविटेशनल फोर्स इसको नीचे खींचना चाहता है, उसके अगेंस्ट जाके आप इसको ऊपर उठा के यहां पे लेके आते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ध्यान से चेक करिए, इसके डायग्राम से मैं आपको और अच्छी तरीके से समझाता हूं। <clears throat> ये देखिए ये ग्राउंड है, और इस ग्राउंड पे बच्चों कोई ब्लॉक रखा हुआ था यहाँ पे इस तरीके से, वुडन ब्लॉक है या कोई ब्रिक है, कोई ईंट है। मान लो इसका मास कितना है, एम है, ठीक, एम इसका मास है। अब इसको उठा के आप यहां ले जाते हो एच हाइट पर, ठीक है, कितनी हाइट पर? एच हाइट पर, ये एच हाइट तक आप इसको ले जाते हो। तो ऐसे क्वेश्चंस को हैंडल करते टाइम जो एच की वैल्यू आपको दी रहेगी क्वेश्चन में, हाइट की वैल्यू जो दी रहेगी वही आपका डिस्प्लेसमेंट होगा, ठीक। अब सुनिए बच्चों, अब सवाल यह है कि आपने कितना फोर्स लगाया। सुनिए ध्यान से, आपने इस ऑब्जेक्ट को यहां से उठा के यहां रखने में आपने कितना फोर्स लगाया, तो जवाब है आप फोर्स लगाते हो इसके वेट के इक्वल। आई रिपीट, अब यहां पे देखिए कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है, सुनो ध्यान से। इस बॉडी का वेट कितना होगा बताओ? इस बॉडी का मास अगर m है तो इसका वेट कितना होगा? यहाँ पे कुछ बच्चे देखिए शायद कंफ्यूज हो जाएं, समझिएगा बच्चों। देखिए इसका वेट कितना होगा, वेट को ही फोर्स ऑफ ग्रेविटी भी बोलते हैं, क्योंकि जिस फोर्स से ग्रेविटेशन, जिस फोर्स से अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपने सेंटर की तरफ खींचता है वही क्या होता है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी। तो force of gravity is nothing, weight he force of gravity होता है, ठीक। फोर्स ऑफ ग्रेविटी ही क्या होता है आपका वेट होता है, और वेट का फॉर्मूला होता है mass into acceleration due to gravity. जिन बच्चों को नहीं पता है सुन लीजिए ध्यान से बच्चों, यहां पर देखिए mass into acceleration due to gravity, weight का फॉर्मूला होता है एम इंटू जी। अब मेरी बात ध्यान सुनो, इसमें इस पे कितना फोर्स नीचे की डायरेक्शन में लग रहा है, एम इंटू जी, ठीक। आपको कितना लगाना पड़ेगा, अब यहां पे थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, ध्यान से सुनिए बच्चों।
आपको स्कूल में पढ़ाया जाता होगा या मैं भी पढ़ाने जा रहा हूं कि इसके वेट के इक्वल फोर्स लगाओ तो ये ऊपर चला जाएगा। एम जी कहां लग रहा है? नीचे, तो आपको ऊपर की डायरेक्शन में कितना फोर्स लगाना पड़ेगा? एम इंटू जी। अब लेकिन सवाल ये है कि अगर एम जी फोर्स नीचे लग रहा है इसका वेट, उतना ही अगर आप ऊपर लगा रहे हो तो, तो नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, तो सर ये ऊपर जाएगा कैसे? तो प्रैक्टिकली क्या होता है वो मैं आपको बता दूं। प्रैक्टिकली तो आप इसके वेट से थोड़ा सा ज्यादा फोर्स लगाते हो, सुन लिया, इसका जो वेट होता है इसके वेट से आप थोड़ा सा ज्यादा फोर्स लगाते हो तब ये ऊपर की डायरेक्शन में यहां पे आ जाएगा इस तरीके से। यहां पे आप इसको अगर ये नीचे लग रहा है वेट मान लो फाइव न्यूटन, ठीक, तो आप इसको five point zero zero one newton बहुत थोड़ा सा बढ़ा के तब आप फोर्स लगाते हो, ठीक। तो आपने कितना फोर्स लगाया? तो जवाब है आपने वेट से थोड़ा सा ज्यादा फोर्स लगाया, लेकिन PHYSICS में कैलकुलेशन करते टाइम अब थोड़ा सा ज्यादा कितना लगाया ये तो किसी को नहीं पता, तो वो जो थोड़ा सा ज्यादा आप लगाते हो उसको हम इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। जब हम कैलकुलेशन करते हैं PHYSICS में तो हम ये अज्यूम कर लेते हैं, मान लेते हैं कि जितना वेट है बॉडी का उतना ही फोर्स हमने लगाया, ठीक है। तो लगभग कितना फोर्स हमने लगाया उसके बाद आसपास वैल्यू आ जाती है, ठीक है, क्योंकि इसके वेट से थोड़ा सा ज्यादा लगाया हुआ, आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आई होगी। एग्जैक्ट कितना फोर्स लगाया वो तो कोई नहीं निकाल सकता है। तो हम PHYSICS में कैलकुलेशन करते टाइम हमेशा याद रखिएगा, जब भी हम अगेंस्ट द ग्रेविटी वर्क करते हैं तो हम कितना फोर्स लगाते हैं, जो हमने फोर्स लगाया है वो बॉडी के वेट के इक्वल मान लिया जाता है, याद रखिएगा बच्चों। सो हमने कितना फोर्स लगाया ऊपर की डायरेक्शन में, मान लो मैंने एफ फोर्स लगाया, ठीक, कितना फोर्स लगाया, एफ फोर्स लगाया, तो ये एफ फोर्स किसके इक्वल हो जाएगा, वेट के, और वेट कितना है, एम इंटू जी। तो आपने कितना फोर्स लगाया, एम इंटू जी, ठीक। बस अब कोई दिक्कत है नहीं, यहां से यहां तक ले जाने में कितना वर्क किया आपने, work done against the gravity, तो जवाब है work done against the gravity का बच्चों फॉर्मूला यहां पे बन जाएगा कैसे। सबसे पहले वर्क का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक। सो फोर्स कितना लगाया हमने, एफ इंटू में डिस्प्लेसमेंट कितना किया, एस। एफ इंटू एस क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि जिस डायरेक्शन में फोर्स है उसी डायरेक्शन में क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। तो वर्क डन कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। वर्क डन बाय मी कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, क्योंकि जिधर फोर्स है, देखो ऐसे फोर्स लगा रहा हूं मैं और ऐसे ही डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, ठीक। सो एफ इंटू एस, अब यहां से फॉर्मूला बनेगा <coughs> W is equals to F की जगह आप क्या रखोगे, एम इंटू जी, क्योंकि जितना वेट है उतना ही फोर्स लगाओगे आप। तो एफ की जगह रखा एम इंटू जी और इंटू में एस की जगह क्या रखोगे, तो जवाब है जितनी हाइट तक आप उसको ले जाते हो वही उसका डिस्प्लेसमेंट है। तो सपोज आप इसको एच हाइट तक लेके जाते हो, तो इस तरीके से आप अपनी कॉपी में बच्चों नोट लगाएंगे यहां पर, work done against, work done against gravity का आज के बाद आप फॉर्मूला याद कर लेंगे। Work done against gravity is equals to M into G into H. M क्या होता है, mass of the body, G क्या होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और एच क्या होता है, हाइट। अब आइए इस क्वेश्चन को हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो बच्चों देखो कह रहा है कि अ पॉटर, पॉटर मतलब कोई कुली वगैरह होगा ना, कोई सामान उठाने वाला बंदा होगा, ये सामान को उठाता है, ठीक। तो a porter lift a luggage of 15 kilogram, तो बच्चों यहाँ पे मास कितना दे के रखा है luggage का, 15 किलोग्राम, ठीक है ना। सो यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ पे एम की वैल्यू, ये जो luggage है सामान है, ठीक, इसका मास कितना है 15 किलोग्राम, और याद रखिएगा मास को हमेशा आपको किलोग्राम में लेना, अगर ग्राम में दे रखा है तो उसको किलोग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक। नाउ थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे ग्राम को किलोग्राम में आ जाएगा, ठीक। फ्रॉम द ग्राउंड, ये इसको ग्राउंड से ऐसे लिफ्ट करता है and puts it on his head, ठीक है।
ये सामान को ऐसा उठाता है कुली और ऐसे ग्राउंड से उठा के अपने सर पे रख लेता है। तो ग्राउंड से इसके हेड तक की जो हाइट है वो आपको क्वेश्चन में देके रखा हुआ है, ठीक है ना। सो, यहाँ से देखिए 1.5 metre above the ground, correct. तो हाइट आपको देके रखा हुआ कितना, 1.5 मीटर, यानी कि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है 1.5 मीटर। सो हम लोग क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पर एच की वैल्यू रखेंगे 1.5, ठीक है। उसके बाद जी की वैल्यू आप क्या रखोगे, इन्होंने हमसे क्वेश्चन क्या पूछा है, calculate the work done by him on the luggage. Luggage पे इसने कितना वर्क डन किया है ये आपको निकालना है। तो work done against the gravity हो रहा है तो एम जी एच लगा देंगे फॉर्मूला। सो मास कितना रखोगे, 15 इंटू जी की वैल्यू बच्चों आप लोग ले लीजिए कितनी, जी की वैल्यू जब कुछ नहीं देता है तो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हम लोग ले लेते हैं, शायद एनसीईआरटी में भी यही लिया हुआ है, आप देख लो। अच्छा जी की वैल्यू उन लोग ने 10 ले ली है ना, तो आप 9.8 भी लेके कर सकते हो, 10 भी लेके कर सकते हो। 10 लेके थोड़ा ईजी पड़ेगा तो आप 10 ले लो, एनसीईआरटी में 10 लेके रखा हुआ है, ले लीजिए, ठीक। सो 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो जी की वैल्यू 10 और हाइट कितनी है, हाइट है आपकी 1.5, ओके। एग्जाम में अगर आप 9.8 भी रख दोगे यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। अभी इजी करने के लिए क्योंकि यहाँ पे 1.5 है, यहाँ पे 10 ले लेंगे तो आराम से सॉल्व हो जाएगा, ठीक। सो 15 इंटू, अब 1.5 इंटू 10, ये दोनों मिलकर कितना बन जाएगा, 15, 15 इंटू 15 कितना होता है, 225 जूल्स, ओके स्टूडेंट्स। तो work done by him on the luggage is, हम आंसर लिखेंगे अपनी कॉपी में, कैसे हम लिखेंगे द वर्क डन, ये आंसर है देखिए बच्चों, the work done by him on the luggage is, is कितना आ गया, 225 जूल्स। इस तरीके से इस प्रॉब्लम को हम हैंडल करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए।